Guys, I am Shashank and welcome to Shashank study circle. तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं class-9 की एक और वीडियो को लेकर, जिसमें कि आज हम solution करेंगे एक्सरसाइज 18.1 का क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 8 तक के क्वेश्चनों को। चलिए, इसके पहले मैंने introduction video बना चुकी है इस चैप्टर की, तो आपने नहीं देखा है तो जाकर आप सबसे पहले नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाकर सबसे पहले उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है हमारा कहता है रिक्त स्थान को भरें। ठीक है, रिक्त स्थान जो भी आपको प्रश्न कहता है उसके हिसाब से जो भी सूटेबल होगा इसके लिए आपको क्या करना है, भरना है। सबसे पहले देखिए दिया हुआ है कि किसी गोले का आयतन, तो गोले का आयतन इंट्रोडक्शन फॉर्मूला आपने देखा था उसका, तो इसमें दिखा हुआ था कि गोले का जो आयतन होता है उसका फॉर्मूला होता है four by three pi R cube, क्योंकि क्या है, क्या है, त्रिज्या आर है, तो त्रिज्या आर है तो हमने आर का क्यू लिया है। कहता नीचे कि किसी गोले का आयतन भी, ठीक है, यानी आयतन को भी से ही डिनोट करते हैं क्योंकि वॉल्यूम होता है इसका मीनिंग। तो कहता है जब गोले का व्यास डी दिया हो, ठीक है, तो याद रखना है कि जब इसका व्यास डी दिया हो तो इसका जो घन का आयतन होता है वो होता है one by six pi D का क्यू। याद रखना है आपको कि इसका ये फॉर्मूला है कि यदि गोले का आयतन क्या हो भी, भी यानी क्या, जब गोले का व्यास डी में रहे तो क्या करना है आपको, यही फॉर्मूला अप्लाई करके क्या करना है, इसके आयतन को ज्ञात करना है। चलिए तीसरा प्रश्न है इसी का कि किसी गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो किसी गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है उसका फॉर्मूला है फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। चलिए चौथा क्वेश्चन आपका नीचे दिया है, किसी खोखले गोले की बाहरी व्यास और भीतरी व्यास क्रमशः ए तथा बी है तो सेल का आयतन। तो याद कीजिए कि आपने फॉर्मूला पढ़ा था यहाँ पर four by three pi into बड़ी आर का क्यू माइनस छोटी आर का क्यू। तो यहाँ देखिए कि यदि इसको मान ले कि बड़ी आर ए के बराबर है और छोटी आर क्या है बी के बराबर है, तो फॉर्मूला हो जाएगा four by three pi A का क्यू माइनस बी का क्यू। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 1 के 4। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के 5 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 का 5 देखें तो कहता है कि एक खोखले गोले का बाहरी व्यास और भीतरी व्यास क्रमशः एक्स तथा वाई है, तो खोखले गोलन, खोखले गोले के ठोस भाग का आयतन, तो जानते हैं आयतन क्या होता था, यदि क्या है four by three pi into बड़ी आर का क्यू माइनस छोटी आर का क्यू। चलिए यहाँ पर दिया है कि जो बाहरी जो है वो एक्स है, अंदर वाला वाई है, तो इसके जगह पर हम क्या ऐसे रख लें तो देखिए हो जाएगा फोर बाई थ्री पाई, ठीक है। और ध्यान दीजिए यहाँ पर व्यास दिया है, तो जहाँ व्यास दिया रहता है वहाँ पर डायरेक्ट हम लिखेंगे one by six pi x का क्यू माइनस वाई का क्यू। चलिए तो इसी को हमको क्या सबसे सजाना है, ठीक है। ये ये हम तब लिखेंगे जब क्या है आर दिया रहे, यानी इसको तब अप्लाई करेंगे जब क्या हो आर यानी त्रिज्या दी रहे, क्या है त्रिज्या दी रहे। इसको तब अप्लाई करते हैं जब क्या रहे व्यास दिया रहे, क्या दिया रहे व्यास दिया रहे। व्यास के टर्म में हम क्या है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल या आयतन, आयतन में हम ये फॉर्मूला लगाते हैं वन बाई सिक्स पाई, यहाँ पर क्या है एक्स वाई है तो एक्स, एक्स का क्यू माइनस वाई क्यू एक रहता है ए बी तो ए का क्यू माइनस बी का क्यू। यहाँ पर क्या है यदि रहता है पी क्यू तो पी का क्यू माइनस वाई एक्स का क्यू लिखते हैं। तो चलिए इसको सजाते हैं। देखिए यहाँ पर पहले ही दे दिया है कि क्या है pi by six x minus y ले लिया गया, यानी देखिए पाई बाई सिक्स तो निकाल लिया गया। अब इसको क्या है, इसको फॉर्मूला होता है आप जानते हैं ए का क्यू माइनस बी का क्यू बराबर फॉर्मूला होता है A minus B into A square plus A B plus B square. तो चलिए ए माइनस बी यानी एक्स माइनस वाई तो यहाँ लिखा गया, तो यहाँ क्या लिखा है एक्स का square plus x y plus y का स्क्वायर, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर वन के फाइव का आंसर। तो चलिए चलते हैं वन के क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए कहता है कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है यदि इसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर दी रहे तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर यानी चार गुने बाईस बटे सात, आर का मान दिया तो सात, सात गुने सात, सात से सात खत्म, तो कर ले तो बाईस, बाईस चौके अट्ठासी, अट्ठासी सते छः सौ सोलह, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन निम्नलिखित में से कौन होगा। तो गोले का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है four by three pi r का क्यू, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन आपका कहता है कि पाँच सेंटीमीटर तथा छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो गोलों के आयतनों का अनुपात ज्ञात करना है, ठीक है। तो आयतन का क्या है अनुपात आपको क्या करना है ज्ञात करना है। चलिए तो आयतनों का अनुपात ज्ञात करना है तो मान लेते हैं कि पहला जो है आयतन का अनुपात फोर बाई थ्री पाई पाँच का क्यू, यहाँ देख लेंगे तो लिखेंगे फोर बाई थ्री पाई छः का क्यू। तो देखिए फोर बाई थ्री से फोर बाई थ्री पाई कटिएगा तो कितना बच जाएगा एक सौ पच्चीस बटा दो सौ सोलह, यानी हो जाएगा एक सौ पच्चीस अनुपात दो सौ सोलह। तो देखिए आपका ऑप्शन नंबर सी है, यहाँ दिया हुआ है कितना एक सौ पच्चीस अनुपात दो सौ सोलह। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर तीन। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में।
क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि किसी गोले की त्रिज्या आधी कर दी जाए, क्या कर दिया जाए, आधा कर दिया जाए तो नए गोले का आयतन कितना रह जाएगा। तो लिखेंगे सबसे पहले गोले का आयतन, क्या है आपको ऑप्शन चुना, ऑप्शन का क्वेश्चन, तो ऑप्शन वाला क्वेश्चन है तो उसका जवाब भी क्या है, ऑप्शन में इसको रिटर्न करना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन हम बनाकर इसको क्या है आपको समझाने के लिए हल करना पड़ेगा। तो हम जानते हैं गोले का आयतन क्या है, आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन क्या होता है, four by three pi r का क्यूब। अब कहता है कि जो नए गोलन है उसमें क्या है कि त्रिज्या को आधा कर दिया जाता है, तो लिखेंगे कि नए गोले का आयतन बराबर क्या होगा, तो इसको क्या करना है, सबसे पहले त्रिज्या को आधा करना है यानी आर बाई टू लेना है, तो हो जाएगा कितना, आर बाई टू का होल क्यूब। तो देखें तो हो जाएगा four by three pi r cube बटा आठ। आप ऐसे ही देख सकते हैं कि क्या है, आर क्यू है, यहाँ बटा में आठ है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, आठवां भाग, क्या हमको लिख सकते हैं, आठवां भाग लिख सकते हैं, तो लिख देंगे यहाँ पर आठवां भाग, आठवां भाग। तो देखें ऑप्शन नंबर पहला में आधा है, दूसरा एक चौथा है, तीसरा आठवां भाग है, चौथा, तो हमारा आंसर है आठवां भाग, तो इसलिए आंसर कितना होगा, आठवां भाग। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है कि यदि किसी ठोस गोले को बराबर भागों में काट दिया जाए तो कहता है कि तो दो दोनों अर्ध गोले के संपूर्ण पृष्ठों का क्षेत्रफल यो, का योग गोले के पृष्ठ क्षेत्रफल में निम्नलिखित में से कौन सा भाग होगा। तो इसको आपको क्या करना है, बताना है। तो चलिए चलते हैं इसके आंसर में। चलिए सबसे पहले इसको बनाने के लिए क्या है कि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्योंकि गोले क्या है कि अर्ध गोला बनाया गया है, ठीक है, तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो कि हम जानते हैं कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. अब क्या इस गोले को काट कर दो भागों में क्या है, काट दिया गया है। चलिए तो सबसे पहले क्या है कि दो अर्ध गोलों का क्या लिखेंगे, दो अर्ध गोलों का पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्या दो अर्ध गोलों का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा उसके हिसाब से देखेंगे तो हम जानते हैं कि अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर. तो क्या है, दो हैं तो कितना हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर, जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स पाई आर स्क्वायर. तो देखें चार और छः में कितने का अंतर है, तो डेढ़ का अंतर है, तो आंसर कितना लिखेंगे हम, डेढ़ा, क्योंकि आपके ऑप्शन में भी क्या दिया है, ये आपका आंसर हो गया कितना, डेढ़ा। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर दो का छः कहता है कि किसी गोले का व्यास एक लंब वृत्तीय बेलन के व्यास तथा दोनों के बराबर है, ठीक है, तो बेलन का वक्र पृष्ठ उस गोले के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का निम्नलिखित में से कौन सा भाग हुआ। तो चलिए इसके लिए हमने क्या किया कि गोले का व्यास जो है हमने माना टू are, ताकि जो त्रिज्या हो जाए वो क्या हो जाए, आर हो जाए। तो चलिए इसका जो क्या है कि गोले का हम पृष्ठीय क्षेत्रफल लिख लेंगे, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा हमारा, फोर पाई आर स्क्वायर. चलिए अब बात आई है बेलन की, ठीक है, तो बेलन की त्रिज्या, तो बेलन की त्रिज्या क्या हो जाएगी, गोले की त्रिज्या के बराबर, यानी इसका आर है तो ये भी क्या हो जाएगा आर। और जो ऊंचाई है वो इसके क्या है कि व्यास के बराबर, यानी कितना हो जाएगा टू आर. चलिए तो इसका देख लेते हैं हम पृष्ठ क्षेत्रफल, यानी बेलन का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, हम जानते हैं टू पाई आर एच, यानी कितना दो गुने पाई गुने आर का मान तो आर ही है, एच का मान कितना है टू आर है। तो देख लें कितना हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. तो हम देखेंगे कि जो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल है और बेलन का वक्र क्षेत्रफल क्या है, दोनों क्या है बराबर है। तो आपसे पूछता है तो बेलन का वक्र पृष्ठ उस गोले के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का निम्नलिखित में से कौन सा भाग होगा, बराबर होगा कि दुगना है कि तिगुना है कि आधा। तो हमारा उत्तर क्या आया है, दोनों क्या है बराबर है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा, सही होगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है कि किसी गोले की त्रिज्या हंड्रेड परसेंट बढ़ा दी जाए, ठीक है, तो गोले के पृष्ठ क्षेत्रफल कितनी प्रतिशत की वृद्धि होगी। चलिए भाई वृद्धि पूछता है तो गोले की त्रिज्या क्या है, गोले की त्रिज्या बराबर क्या है आर मान लेते हैं। तो पृष्ठ क्षेत्रफल पूछता है तो इसका क्या है पृष्ठ क्षेत्रफल देख लेते हैं। तो पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा इसका चार पाई आर स्क्वायर. अब देखते कहता है कि सौ परसेंट बढ़ा दिया गया है तो नए गोले की त्रिज्या, नए गोले की त्रिज्या, नए गोले की त्रिज्या क्या हो जाएगी आर प्लस आर का हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, मतलब हंड्रेड बटा हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड क्या हो जाएगा खत्म, तो कितना हो गया टू आर हो गया। अब इसका देख लेते हैं पृष्ठ क्षेत्रफल, तो इसका पृष्ठ क्षेत्रफल क्या हो जाएगा four pi into R square, यानी टू आर का होल स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा, तो इसका देख लें तो आ जाएगा कितना सोलह पाई आर स्क्वायर. तो अब पूछता है कि तो गोले के पृष्ठ क्षेत्र में कितनी पर वृद्धि हुई। सबसे पहले वृद्धि देख लेते हैं, यहाँ लिखेंगे वृद्धि, तो वृद्धि कितना हुआ भाई सोलह पाई आर, नए वाला हम क्या करेंगे पुराने वाले को क्या करेंगे घटाएंगे, तो कितना आ जाएगा बारह पाई आर स्क्वायर, क्या आ जाएगा बारह पाई आर स्क्वायर. चलिए यहाँ पूछता है कितने प्रतिशत, तो यहाँ क्या करेंगे इसका प्रतिशत निकालेंगे। तो प्रतिशत कैसे निकालते हैं कि जितना आया है उसमें क्या करेंगे उतना गुना हंड्रेड बटा जो पुराना वाला है यानी चार पाई आर स्क्वायर. तो देखिए ये कटेगा चार तिया बारह, तो तीन गुना सौ कितना तीन सौ प्रतिशत। चलिए हमारा ऑप्शन में तीन सौ प्रतिशत ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा क्या होगा ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, जिनको भी इस वीडियो की ज़रूरत है और नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही हमारे चैनल पर वीडियोस रेगुलर आती रहती है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है कि एक अर्धगोले और गोले के संपूर्ण पृष्ठों में क्या अनुपात है, जबकि दोनों की त्रिज्याएं क्या है बराबर है। यानी देख लें कि अर्ध गोला और गोला दोनों के क्या है, संपूर्ण पृष्ठ का अनुपात, यानी जबकि दोनों के त्रिज्या क्या है, बराबर है। तो यहाँ लिखेंगे कि अर्ध गोले तथा गोले, अर्ध गोले तथा गोले के संपूर्ण पृष्ठों का अनुपात क्या है, संपूर्ण पृष्ठों का अनुपात, संपूर्ण पृष्ठों का अनुपात। चलिए, तो अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्र क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर, जबकि गोले का संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर खत्म, तो तीन बटा चार यानी कितना, तीन अनुपात चार है। तो इसका अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर आठ का सॉल्यूशन। तो आज के लिए इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।